अखिल विश्व को सुख, शांति, उत्तम स्वास्थ्य, करुणा, मंगल मैत्री और विज्ञान देने वाले महाकारुणिक तथागत भगवान बुद्ध, उन्हीं के विचारधाराओं का पालन करते हुए विश्व में विद्यमान धम्म का प्रचार प्रसार करने वाला पवित्र भिक्खु संघ एवं सभी बौद्ध उपासक, उपासिका, बालक, बालिका और Buddha SASANA चैनल के सभी दर्शकों को मैं मेरी मंगल मैत्री प्रदान करता हूँ। हम हमेशा भगवान बुद्ध की प्रतिमा, फोटो हमेशा खिले हुए कमल के फूल में ही देखते हैं। कमल के फूल का गुण क्या है, यह भगवान बुद्ध ने बताया है। एक बार भगवान बुद्ध एक गांव से दूसरे गांव प्रवचन करते करते एक जगह ठहर गए। वहां एक आदमी आया। आदमी ने भगवान बुद्ध से कहा, हे भगवान, मैं आपके प्रवचन हमेशा सुनता हूं और अच्छा आचरण भी करता हूं, लेकिन मैं जहां रहता हूं वहां के लोग गलत आचरण करते हैं। मैं उनको देखकर निराशा महसूस करता हूं। मुझे अच्छे लोग बहुत ही कम ही नजर आते हैं।
तो भगवान, मैं भी संन्यास जीवन में चला जाऊँ? इस प्रश्न के उत्तर पर तथागत भगवान बुद्ध बोले, यह सही नहीं है कि आप दूसरे लोगों की गलतियाँ निकालते रहे और अपना अच्छा व्यवहार त्याग करें। हमें अपना जीवन कमल की तरह बनाना चाहिए। कमल कीचड़ में उगता है, नहीं खिलखिलाता हुए बड़ा सुंदर बढ़ता भी है। चाहे कितना भी कीचड़ या पानी से, बरसात से उसे असर नहीं होता। नहीं कीचड़, नहीं पानी कमल अपने ऊपर रहने देता और साफ सुधरा रहता है। हमें चाहे कहीं पर भी हो, गलत लोगों या गलत जगह पर हमें कमल की तरह पवित्र ही रहना चाहिए। तथागत भगवान बुद्ध ने उस आदमी को यह संदेश देकर वह आदमी धन्य कहकर भगवान बुद्ध के चरणों में नमन करते हुए, साधुवाद देते हुए अपने घर गृहस्थी लौट गया। इसी तरह हमें भी अच्छे लोग हो, बुरे हो, जैसे भी हो, उन लोगों में रहकर हमें हमारे जीवन की दिनचर्या चलाना चाहिए। बुद्ध का ज्ञान अपरंपार है, मनुष्य के सोच के बाहर है। शील, समाधि, प्रज्ञा भगवान बुद्ध के अनेकों गुणों को वंदन करके, अनेकों गुणों को स्मरण करके हमें अपना जीवन दिनचर्या चलाना चाहिए। परिवार में हो, बाहर हो, कहीं भी हो, निंदा करने वाले बुरे विचारों के लोग, दुष्ट प्रवृत्ति के लोग हमें मिलते रहेंगे, लेकिन हमने अपना आचरण, अपना शील, अपना चरित्र जो सत्य है, अहिंसा का मार्ग है, भगवान बुद्ध ने जो जो हमें धम्म के मार्ग पर चलकर जो जो हमें ज्ञान दिया है, दान दिया है, उस ज्ञान को स्मरण करना चाहिए। घर में भी द्वेष क्लेश हो सकते हैं, एक दूसरे के हित नात में स्वार्थ के भाव से अनेकों प्रकार के पीड़ा, अनेकों प्रकार का निंदा उत्पन्न हो सकता है, लेकिन हमें उसी कमल की तरह अपने विचारों को, अपने बुद्धि को शांत रखकर, सोचकर हमें अपना शुद्ध चरित्र से आचरण करना चाहिए। भवतु सब मंगलम, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सभी को सुख, शांति, अच्छा स्वास्थ्य और दीर्घ आयु प्राप्त हो।